Hello viewers, welcome to my YouTube channel आपके दिल के लिए हैं कुछ आदते हामफूल जिने छोड़ देने में ही आपको समझदारी है कौन सी हैं वो आदते हैं इस वीडियो में जानिए जैसा कि हम सबी जानते हैं कि हमारी कई आदते हैं कि स्मोकिंग करना, जादा ड्रिंग करना और एक्टिव ने रहना आदी हमारे दिल की सेहत के लिए हामफूल होती है लेकिन कई मेडिकल स्टडीज बताती हैं कि इनके अलावा भी कई ऐसी आदते हैं जिने हम इग्नोर करते हैं लेकिन जो हमारे हार्ट को धीरे धीरे नुकसान पहुचाती हैं तो चलिए जानते हैं ऐसे ही कुछ आदतों के बारे में जिने आपको छोड़ देना चाहिए अगर आप अच्छी सेहत जीना चाहते हैं तो खराटे भरना खराटे आने पर हम ठीक से सांथ नहीं ले पाते इससे हार्ट बीट एनियमित होती है और हार्ट डिसीज का खत्राब बढ़ता है प्रॉब्लम्स बढ़ने पर पेस मेकर की जरूद भी पढ़ सकती है लंबे समय तक स्ट्रेस में रहना स्ट्रेटीज कहती हैं कि अक्सर स्ट्रेस में रहने से हार्ट डिसीज की आशंका बढ़ती है मेडिटेशन और एक्सराइज करने से स्ट्रेस कम करने में मदद मिलेगी घंटो टीवी देखना, देर तक टीवी के सामने बैठे रहना हार्ट के लिए नुकसान दायक होता है कम मुवेंट की वज़े से ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो पाता जिससे हार्ट डिजीज का खत्रा बढ़ जाता है अकेले रहना, अकेले पन से स्ट्रेस, चिर्चिरापन और बिमारियां बढ़ती हैं इससे हार्ट डिजीज का खत्रा कई गुना बढ़ जाता है एक्सेसाइज करके छोड़ देना, कुछ लोग जरूर से ज़ादा एक्सेसाइज करते हैं और फिर गेस्ट्रेडियूल छोड़ देते हैं यह तरीका हार्ट के लिए ठीक नहीं होता बहुत जादा शराब पीना, जादा शराब पीने से हाई बीपी, हाई ब्लड फैट, हार्ट फेलियर की प्रॉप्लम्स हो सकती है इसे मिलने वाली कैलरी से वजन भी बढ़ेगा, जो हार्ट के लिए अच्छा नहीं माना जाता सिगरिट, तमाखू से ब्लड क्लोट होता है, ऐसे में बॉड़ी का ब्लड सर्कुलिशिट ठीक तरह से नहीं हो पाता और हार्ट अटैक की आशेंका बढ़ती है ओवर इटिंग, ओवर इटिंग से मोटापा बढ़ता है, वजन जादा होने पर बॉड़ी में कोलोस्टोर लेवल बढ़ता है, जिससे हार्ट को नुकसान पहुंचता है दवाई ने लेना, अगर ब्लड प्रेशर जैसी किसी बिमारी की दवाई चल रही हो तो दवाई खाना भूलने या वक्त पर दवाई ने खाने से हार्ट पर बुरा असर पढ़ता है सबजिया ने खाना हार्ट को हेल्दी रखने के लिए सबजिया और फल आदी बहुत जरूरी है डाइट में ये प्रयाप्न मातला में शामिल नहीं करने से हार्ट प्रॉब्लम्स हो सकती है ज्यादा नमक खाने से हाई बीपी की प्रॉब्लम्स हो सकती है इससे किड्नी डैमेज और हार्ट अटेक का खत्रा कई गुना बढ़ जाता है अनहेल्दी इटिंग, शुगर, फैटी और ओयली फूर में ज्यादा कैलरी और बहुत कम निट्रियंस होते हैं इन्हें खाने से वजन बढ़ता है जो हार्ट के लिए नुक्सान दे होता है सिम्टम्स को इग्नोर करना, जैसे अचानक से सांस पूलना, जादा पसीना आना, चेस्ट के पास पेन होना, जैसे संकेत हार्ट अटेक की चेतावनी देते हैं इन्हें इग्नोर करना हार्ट प्रॉब्लम्स बढ़ा सकता है Red Meat ज्यादा मात्रा में Red Meat खाने से कोलेस्ट्रोल बढ़ता है इसे Heart Attack और Cancer का खत्रा हो सकता है Regular Health Check-Up ने कराना घर में किसी को Heart Disease रही है तो Regular Health Check-Up करवाना जरूरी है Body में प्रॉब्लम होना शुरू होते ही पता चल जाए तो उसे असानी से कंट्रोल किया जा सकता है तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया है आपके दिल के लिए कौन सी आदते हामफूर होती है जिने आपको छोड़ देना चाहिए अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजन कि अगरो अपने प्रेजन अपने शसने खुयत